नमस्ते दोस्तों, मैं हूं राजौन और आज के वीडियो में हम wonderful waste चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उनके आंसर्स को डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, when did the Maharaja enter the kitchen? तो महाराज जो थे, अगर आपने चैप्टर को पढ़ा होगा आपको पता होगा कि महाराज कब किचन में आए थे। तो Maharaja entered the kitchen in the afternoon before the dinner. तो उस रात को महाराज ने एक पार्टी रखा था, एक डिनर रखा था, तो उससे पहले दोपहर को वो आए थे किचन के अंदर। Why did the Maharaja enter the kitchen? तो महाराज रसोई में या फिर किचन में क्यों आए थे? The Maharaja entered the kitchen to survey the dishes that had been prepared for the feast. तो महाराज किचन में यानी कि रसोई घर में इसलिए आए थे ताकि वो देख सके कि जो रात को जो डिनर होने वाला है उसके लिए क्या क्या डिशेस बनी हैं और कैसे काम वगैरह चल रहा है। थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास, what did the Maharaja ask the cook? तो महाराज ने रसोइये से क्या पूछा? The Maharaja asked the cook that what was he going to do with those vegetable scraps. तो सब्जियां काटने के बाद कुछ सब्जियों के टुकड़े बचे हुए थे, जिन्हें देखकर महाराज ने रसोइये से पूछा कि ये जो टुकड़े बचे हैं इनके साथ तुम क्या करने वाले हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did the Maharaja command to the cook? यानी कि महाराज ने रसोइये को क्या आदेश दिया? तो Maharaja commanded the cook not to waste the bits and pieces of vegetables and to find a way to use them. तो महाराज ने रसोइये को आदेश दिया कि ये जो सब्जियों के टुकड़े बचे हुए हैं इन्हें फेंकना मत, इन्हें किसी काम में लगाना, इनसे कुछ बनाना। How did the cook react to the Maharaja's command? तो महाराज के आदेश देने के बाद जो रसोइया था उसने कैसे रिएक्ट किया, उसका रिएक्शन कैसा था आदेश सुनने के बाद? After listening to the Maharaja's command, the cook was in a fix and he kept staring at the vegetables for some time, thinking about how should use them. तो महाराज के आदेश सुनने के बाद जो रसोइया था वो थोड़ा सा शॉक हो गया। थोड़ी देर तक वो सिर्फ उन सब्जियों के टुकड़ों को देखता रहा और सोचता रहा कि मैं क्या कर सकता हूँ, इनसे क्या बना सकता हूँ। नेक्स्ट देखिए, सिक्स नंबर पे मैंने ये तीन क्वेश्चंस बनाए हैं, यानी कि सेम ही क्वेश्चन है एक्चुअली, लेकिन अलग-अलग तरीके से आपको पूछ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए। What did the cook do to the vegetable bits? यानी कि जो रसोइया था उसने सब्जियों के टुकड़ों के साथ क्या किया। ऐसे भी पूछ सकता है, how did the cook prepare a dish with the vegetable bits? यानी कि जो रसोइया था उसने उन सब्जियों के टुकड़ों से कैसे एक डिश तैयार किया, कैसे एक पकवान तैयार किया। और ऐसे भी पूछ सकता है, explain the recipe of avial dish. तो जो डिश का रेसिपी हम देखने वाले हैं, जो रसोइया ने बनाया था उसको एवियल डिश नाम दिया गया था, एवियल। तो ये सारे क्वेश्चंस हो तो आपका आंसर सेम ही होगा, जो कि होगा the cook first took all the vegetable and wash them really well. तो सबसे पहले क्या किया रसोइये ने, जो सारे सब्जियों के टुकड़े थे उन्हें अच्छे से धो लिया। He cut these into long strips and put them in a big pot which was placed in the fire to cook. और लंबे लंबे साइज में उसने काटा उन सब सब्जियों के टुकड़ों को और एक बड़े से पॉट में, यानी कि एक कढ़ाई कह सकते हैं, उसमें डाल दिया और चूल्हे में भी डाल दिया ताकि उसे वो पका सके। Then he ground some fresh coconut, green chillies and garlic together and made a paste. उसके बाद उसने हरी मिर्च और कुछ नारियल के टुकड़े और थोड़ा सा you know garlic यानी कि अदरक लेकर एक पेस्ट बनाया। He added this paste and some salt to the cooking vegetables. और उस पेस्ट को उसने उस कढ़ाई में डाल दिया जो सब्जी पक रहे थे, और थोड़ा सा नमक भी डाल दिया, सॉल्ट भी डाल दिया। After this when a tempting smell started to come, he added some curd and a little bit of coconut oil to the curry.
और जब थोड़ा सा स्मेल आने लग गया, थोड़ा सा खुशबू आने लग गया कढ़ाई से, उसने क्या किया, थोड़ा सा कर्ड यानी कि दही डाला उस you know करी में और थोड़ा सा कोकोनट ऑयल भी डाल दिया, यानी कि नारियल का तेल भी डाल दिया उसमें। Finally he decorated the dish with curry leaves. तो ये हो गया था बनना। उसके बाद क्या किया उसने, थोड़े से करी लीव्स लिए और उसके you know dish के ऊपर अच्छे से सजा दिया उन करी लीव्स को और तैयार हो गया ये डिश जिसका नाम था एवियल। नेक्स्ट क्वेश्चन है what was everyone eager to, यानी कि सबको क्या जानने का इच्छा था। Everyone was eager to know the name of the dish. तो ये जो डिश था जो बनाया था उस रसोइये ने, इसको खाने के बाद सबका इच्छा था इसका नाम जानने का। और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, in which state did avial become famous. तो ये जो डिश है जिसका नाम है एवियल, ये कौन से राज्य में फेमस हुआ और हालांकि अभी भी फेमस ही है। Avial became famous in Kerala. तो ये केरला का एक ट्रेडिशनल डिश है, बहुत ही ज़्यादा फेमस है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने अरेंज किए थे इस चैप्टर के। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन या डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए और दूसरे कौन से चैप्टर के नोट्स चाहिए वो भी मुझे बताइए। Thank you so much guys for watching.